Hello friends, मेरे चैनल Pyaar Ka Tadka में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी Oreo walnut brownie. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल Pyaar Ka Tadka को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरा आने वाला हर वीडियो आपको तुरंत ही मिल जाएगा। मैं हर रोज़ एक वीडियो डालती हूँ। तो आइए शुरू करते हैं आज की recipe. Oreo walnut brownie बनाने के लिए ये मैंने ओरियो बिस्किट लिए हैं। ये 24-25 बिस्किट हैं, वज़न में 250 ग्राम है। अब इनको इस तरह से तोड़ लेंगे। बिस्किट को इसकी क्रीम के साथ ही तोड़ना है। बिस्किट को दो बैच में पीसेंगे। पहले इतना ही बिस्किट को ग्राइंड करेंगे। बिस्किट ग्राइंड हो गए हैं। अब इसी में और बिस्किट भी डाल देंगे। अब इसको भी एकदम फाइन पाउडर में ग्राइंड कर लेंगे। बिस्किट अच्छी तरह ग्राइंड हो गए हैं। अब इनको एक बोल में निकाल लेंगे। ये देखिए, ये 1 कप दूध है। इसको उबालने जितना गर्म कर लिया है, ये इसमें डालेंगे। 1/4 कप मैंने ये डार्क चॉकलेट कंपाउंड लिया है। जो ये डार्क चॉकलेट मार्केट में आराम से मिल जाती है, ऑनलाइन भी मिल जाती है। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप कैडबरीज़ का चॉकलेट ले सकते हैं ग्रेट करके। ये 1/4 कप लिया है मैंने। इसको बिल्कुल घुल जाने तक मिलाएंगे। 1 टेबलस्पून इसमें कोको पाउडर डालेंगे। 1 टीस्पून इसमें कॉफ़ी पाउडर डालेंगे। ये इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर है। सभी चीज़ें अच्छी तरह मिल गई हैं। अब इनको बिस्किट के मिक्सचर में मिलाएंगे। अब इसको 5 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे और अवन को 180 डिग्री के लिए प्री हीट के लिए लगा देंगे। अवन जब तक प्री हीट हो रहा है तब तक बेकिंग ट्रे तैयार करेंगे। जिस भी बेकिंग डिश में आपको केक बेक करना है वो ले लें और उसमें बटर पेपर लगा लें। बैटर का 5 मिनट का रेस्ट हो गया है। अब बैटर को फाइनल करेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से मिक्सचर बिल्कुल मेल्ट होके रेडी हो गया है। इसको रेस्ट इसलिए दिया था कि ओरियो के कोई अगर पीसेस रह गए हैं तो वो इसमें अच्छे से घुल जाएं। अब इसमें 1/4 कप, ये देखिए वॉलनट्स को एकदम बारीक चॉप किया है मैंने, ये इसमें डालेंगे।
अब इसमें एक सैशे इनो का डालेंगे, हल्के हाथ से मिलाएंगे। बिस्किट्स हमने क्योंकि क्रीम के साथ लिए थे इसलिए हमने इसमें कोई भी ऑयल या बटर वगैरह नहीं डाला है, क्योंकि उसमें खुद ही बटर होता है। अब इसको बेकिंग डिश में शिफ्ट करेंगे। एक दो बारी इसको टैप करेंगे और ये थोड़े से वॉलनट्स ऊपर से डाल देंगे। अगर आप केक कढ़ाई में बेक करते हैं तो इसको कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। जब हमने अवन को प्री हीट पे लगाया था उसी समय पे कढ़ाई को प्री हीट पे लगा दें और अब इसको 25 से 30 मिनट के लिए बेक करेंगे। ब्राउनी बेक हो गई है। अब कोई टूथपिक ले लें, इसको चेक करेंगे। ये देखिए बिल्कुल क्लीन ब्राउनी निकली है। इसको मैंने 180 डिग्री पे 30 मिनट के लिए बेक किया है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और बिल्कुल ठंडा होने के बाद इसको अनमोल्ड करेंगे। ओरियो walnut brownie बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब इसको अनमोल्ड करेंगे और कट करेंगे। साइड से थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे, बटर पेपर को हटा देंगे। ये देखिए कितनी स्पॉन्जी, बहुत ही अच्छी ब्राउनी बनी है। जब आप इसको सर्व करेंगे कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि आपने ये ओरियो बिस्किट से बनाई है। अब इसको कट करेंगे। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छी ब्राउनी बनी है। अब इसको सर्व करूंगी। हल्की सी इसके ऊपर पाउडर्ड शुगर स्प्रिंकल कर देंगे और चॉकलेट सॉस डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें। इसको वेनिला आइसक्रीम के साथ सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगती है। लीजिए बन के तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी ओरियो walnut brownie. इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव कमेंट करके शेयर कीजिएगा। इसको प्यार से बनाइए, प्यार से खिलाइए।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल प्यार का तड़का को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, bye bye, नमस्ते।